देल वाले दुलरियां ले जाएंगे मूवी के एंड में शारुक खान टरेन में होते हैं और काजोल उनका हाथ पकड़ने के लिए दोड रही होती हैं पूरी दुनिया यह चाहती है कि कैसे भी करके काजोल शारुक का हाथ ठाम लें पर इस वाले सीन में ऐसी कई सारी possibilities हैं जिनके उपर कभी चर्चा ही नहीं की गई बेहतरीन analysis बताएंगे प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए किसी भी चलती हुई train को रोकने के दो तरीके होते हैं पहला ड्राइवर ब्रेक मार दे दूसरा कोई भी पैसेंजर चेन खीच दे अगर ऐसी situation में शारुक खान दिमाग लागा कर चेन खीच दे तो काजोल जो इतनी भारी भरकम ड्रेस पहन के दोल रही थी उन्हें इतना दोलना नहीं पड़ता चलो शारुक खान का दिमाग नहीं चला इतना सारा पिटने के बाद जिस लड़की से वो प्यार करते थे वो दोल के उनकी तरफ आ रही है पर काजोल तो समझतारी दिखा सती थी किसी भी ट्रेन के डिब्बे में चलने या उतरने के लिए दो एंटरेंस और दो एजजेट होते हैं वो शारुक खान के एंट्री वाले पॉइंट पे ही क्यों ट्रेन में चलना चाती थी वो चाती दिमाग लगाती तो दूसरे वाले एंट्री से चड़ जाती या फिर पिछली किसी भी बोगी में वो आराम से चड़ती और उसके बाद ट्रेनों के डिब्बे इंटरकनेक्टेड होते हैं ट्रेन के अंदर अंदर आराम से वो शारुक खान से मिल सकती थी